लॉर्ड Dalhousie ने एक पॉलिसी शुरू की थी Doctrine of lapse, जिसके तहत जिस भी Princely State में कोई लीगल मेल एयर नहीं बचता है तो वो princely state East India Company के अंडर में चला जाएगा। इसको कहते हैं doctrine of lapse in the absence of any male legal heir या सक्सेसर। इसके तहत सबसे पहले सतारा जो था उसको अनेक्स कर लिया गया 1848 में, फिर जैतपुर, संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर और अवध जो है वो 1856 में मिसरूल बोल करके इसको अनेक्स कर लिया था Dalhousie ने under the policy of doctrine of lapse. अब ये पूछा जाता है कि कौन सा स्टेट एनेक्स हुआ था अंडर Doctrine of lapse, तो इसको याद रखने का एक Trick देखते हैं। सजा सुन भागा Dalhousie, झांसा दे अवध से। सजा के सा से सतारा, जा से जैतपुर, सुन के एस से संबलपुर, यू से उदयपुर, एन से नागपुर, भागा से बघाट, Dalhousie से यानी कि ये Dalhousie की पॉलिसी से अनेक्स हुए स्टेट हैं, झांसा के झा से झांसी और अवध यानी कि औध। अब एक क्वेश्चन देखते हैं जो कि यूपीएससी में पूछा गया था 1992 में। Which one of the following was the state that was not annexed by Lord Dalhousie by using the doctrine of lapse? Option है नागपुर, उदयपुर, मैसूर, सतारा। तो Trick से आसानी से ये सॉल्व हो जाएगा। आंसर होगा सी, मैसूर। ऐसे ही सिंपल और आसान Tricks के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.